दोस्तों क्या आपके मोबाइल फ़ोन में कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हमारे सामने आ जाता है ऑटोमेटिक ये आ रहा है usb connector connected, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। और मैंने यहाँ पर कोई भी USB conect नहीं किया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और अगर आपके फ़ोन में इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है तो इसे आप कैसे सही करेंगे, इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में बताएंगे। यहाँ पर आप दो तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में। जैसे आप इस सेटिंग को ओपन करेंगे, इसी तरीके से आपके फ़ोन का सेटिंग ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में क्लिक करना है। सर्च बार में लिखना है, आपको लिख देना है रीसेट सेटिंग। तो आप जैसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे रीसेट, तो आपके सामने आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहला मिल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा रीसेट सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी आपके फ़ोन का लॉक होगा आपको यहाँ पर अपना लॉक डाल देना है। डालने के बाद आपको फिर अपने मोबाइल फ़ोन को बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आपका जो सेटिंग होगा पूरी तरीके से रीसेट हो जाएगा। यहाँ से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा और आपका कोई भी अगर सेटिंग ऑटोमेटिक काम कर रहा होगा कुछ इस तरीके से, जैसे हमारे फ़ोन में ये ऑटोमेटिक काम कर रहा है, तो ये आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर आपका फिर भी सॉल्व ना हो तो एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को एरोप्लेन मोड में डाल दीजिए। एरोप्लेन मोड में डालने के बाद हो सकता है कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, तो हमारा अभी भी नहीं हुआ है। अब यहाँ से आप इसे बंद कर दीजिए। अब आपको करना क्या होगा, एक आखिरी ऑप्शन है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ करना होगा। यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर दीजिए। तो हम यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ कर देते हैं। एक मिनट या दो मिनट के बाद अपने फ़ोन को फिर आप ऑन कर लीजिए। तो हमारा मोबाइल फ़ोन यहाँ पर स्विच ऑफ हो गया है। होने के बाद चलो हम अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद अभी आपको दिखाते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। हमारा मोबाइल फ़ोन ओपन हो रहा है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। तो हमारा मोबाइल फ़ोन पूरी तरीके से रीस्टार्ट हो चुका है, यानी कि मेरा मोबाइल फ़ोन ऑन हो गया है। अपने मोबाइल फ़ोन को हम यहाँ से अनलॉक करेंगे। अनलॉक करने के बाद जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा, थोड़ा सा हमें यहाँ पर इंतजार करना है और जो आपके सामने प्रॉब्लम आ रहा था वो आपके सामने अब प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमारा मोबाइल फ़ोन पूरी तरीके से ओपन हो चुका है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा हमारा फ़ोन ओपन हो चुका है। अब यहाँ से नोटिफिकेशन पैनल नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कोई भी हमारे सामने प्रॉब्लम अब नहीं आ रहा है। पहले हमारा ऑटोमेटिक एक प्रॉब्लम आ रहा था यूएसबी का। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अगर आपके पास कोई एंड्रॉयड फ़ोन है और इस तरीके से प्रॉब्लम उसमें शो हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।